मोधी सरकार इंडिया नाम खत्म कर देगी इस डोक्यूमेंट ने सारी कहानी बता दी तीन घटनाई हुई जिन से इंडिया नाम बदलने की बात होने लगी अब इस पर किस ने क्या बोला इंडिया या भारत नाम पर सियासी बबाल शुरू हो गया है कहा जा रहा है कि G20 की ठीक बाद मोधी सरकार ने संसद का जो विशेश सतर बुलाया है उसमें इसी पर काम होगा नाम बदल दिया जाएगा और फिर देश का नाम सरवजनेक और सार्व भौमे के रूप से सिर्फ भारत रहेगा फिर इंडिया कहा जाना बीते जबाने की बात ह हो जाएगी हाला कि फिर बता दे कि ऐसी केबल अटकलें लगाई जा रही है कैसे पता लगा नाम बदलने वाला है नाम बदलने वाली बातों को कई वजों से बल मिला मंगलवार 5 सितंबर को सुबह सुबह पता लगा है कि एक्स पर एक नया हैंडल G20 भारत लौच हुआ है ये G20 का अत्रिक्त एक्स अकाउंट होगा इसके तहट G20 से संबंदे टिपडियां और सूचना है भारत के आधिकारे के नाम से जारी की जाएंगी एक खबर और आई जिससे नाम बदलने की अटकलें लगने लगी राष्टपती भवन ने 9 सितंबर को G20 डिनर के लिए जो निमंतरन पत्र भेजा है वो भी भारत के राष्टपती के नाम से भेजा गया है जबकि अभी तक इसके लिए सामाने प्रचलन में President of India ही लिखा जाता रहा है इस निमंतरन पत्र की एक तस्वीर भी सामियाई है जिसे एक मंत्री को भेजा गया है इस पर President of India की जगे President of भार भारत लिखा हुआ दिख रहा है मोहन भागवत ने भी बोल दिया इंडिया नाम को लेका राष्टी एस्वाइम से वाकि संग्र के प्रमुख मोहन भागवत की ओर से भी बुला गया है शुकरबार 1 सितंबर को मोहन भागवत ने एक कारिक्रम कहा कि इंडिया की जगे भारत का इस्तिमाल किया जाना चाहिए उन्होंने लोगों से ये अपनी आदत में शमार करने की अपील भी की उन्होंने आगे कहा कि भारत नाम प्राचीन काल से चला आ रहा है और इसे आगे बढ़ाया जाना चाहिए ये भी बोले कि देश का नाम सदियों से भारत रहा है भासा श्वास सर्मा ने इस पर खुशी जहिड की है उन्होंने एक्सपर लिखा रिपाबिलिक ओफ भारत भारत गाड़ राज खुशी और गर्व है कि हमारी सम्मिता साहस पूर्वक अमरत काल की ओर आगे बढ़ रही है। के लिए सामा ने इंडिया के राष्ट्र पती के बजाए भारत के राष्ट्र पती के नाम पर निमंतरन भेजा है अब सम्मिधान में अनुचिद एक को ऐसे पढ़ा जा सकता है। है। है